आज के इस video में हम एक sentence structure सीखेंगे और उसकी हेल्प से कई तरह के सेंटेंसेस बनाएंगे। अगर आप किसी से ये कहते हो कि बेहतर होगा अब आप खामोश हो जाएं वरना लड़ाई हो जाएगी। अब देखिए यहाँ जो ये सेंटेंस है ना, बेहतर होगा अब आप खामोश हो जाएं, इसमें आप किसी को एडवाइस कर रहे हो, आप किसी को बोल रहे हो कि ये काम मत करो, अगर करोगे तो और नुकसान होगा। जब आप ऐसा सेंटेंस बोलते हो जिसमें हो कि बेहतर होगा, बेहतर है और एडवाइस की सूरत में आप यूज़ कर रहे हो, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं had better. Had better. अब हैड को देख के आप ये मत सोचिएगा कि पास्ट के सेंटेंसेस के लिए यूज़ होता है। Had better हम यूज़ करते हैं सेंटेंस में प्रेजेंट के सेंटेंस बनाने के लिए, यानी कि प्रेजेंट की बात करने के लिए या फ्यूचर की बात करने के लिए। इसमें हम पास्ट की बात नहीं करते हैं। और had better के बाद आपकी हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। सब्जेक्ट आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, कोई भी प्रोनाउन यूज़ कर सकते हो, I, you, we, they, he, she, it, या आप कोई नाउन यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आपका had better आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ठीक है। और ये प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए यूज़ होगा, पास्ट के लिए यूज़ नहीं होगा। इसी सेंटेंस को देखते हैं। बेहतर होगा अब आप खामोश हो जाएं। You had better keep quiet. You had better keep quiet now और there will be a fight, वरना यहाँ लड़ाई हो जाएगी। और there will be a fight. अब यहाँ पर जो had better है ना, you had better keep quiet, had better के बाद टू मत यूज़ कीजिएगा। ये कन्फ्यूजन होती है अक्सर लोगों को, अक्सर लोग ये कह देते हैं had better to keep quiet, ये रॉन्ग होगा। करेक्ट सेंटेंस ये है you had better keep quiet now और there will be a fight, यानी कि had better के बाद टू नहीं आएगा, ठीक है। एक और सेंटेंस देखें, बेहतर है अब वो वापस आ जाए, यानी कि बहुत दिन वहाँ रह लिया, वापस आ जाना चाहिए उसे, तो आप कहोगे he had better come back right now. He had better come back right now, बेहतर होगा कि अब वो वापस आ जाए। एक और सेंटेंस देखें, बेहतर होगा अब वो शादी कर ले, यानी अब उसे शादी कर लेनी चाहिए। ये जो सेंटेंसेस होते हैं ना एडवाइस की सूरत में यूज़ हो रहे होते हैं, तो ये चाहिए वाला सेंस दे रहे होते हैं। जैसे मैं कहूँ आपको शादी कर लेनी चाहिए, या मैं कहूँ बेहतर होगा आप शादी कर लें, तो अगर आप बेहतर होगा के साथ बनाएं तो had better में बनाइएगा। बेहतर होगा अब आप शादी कर लें, you had better get married now. You had better, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई गेट, फिर married now. You had better get married now. बेहतर होगा तुम उसे फ़ोन कर लो, you had better make him a call, ठीक है। मेक अ कॉल भी फ़ोन करने के लिए होता है और रिंग अप भी, तो हम कह सकते हैं you had better make him a call, बेहतर होगा तुम उसे फ़ोन कर लो, you had better make him a call. एक और सेंटेंस देखें, बच्चों का घर पर रुकना ही बेहतर है या बच्चों का घर पर ठहरना ही बेहतर होगा। The children had better stay at home. The children had better stay at home, यानी उनको साथ ले जाना ठीक नहीं होगा, जहाँ हम जा रहे हैं उनका घर पर रहना ही बेहतर है। The children had better stay at home.
बेहतर होगा कि तुम इसे अब भूल जाओ। You had better forget him now. You had better forget him now. अगर आप इसी को नेगेटिव सेंटेंस बनाना चाहो, अगर आप जैसे ये कहते हो कि बेहतर होगा आप ये जॉब ना करें, आपके लिए ये बेहतर है कि आप ये जॉब ना करें। अब यहाँ नेगेटिव सेंटेंस है तो नेगेटिव सेंटेंस के लिए had better के बाद नॉट यूज़ कीजिएगा, ठीक है। और अगेन मैं आपको कह रही हूँ कि had better के बाद टू मत यूज़ कीजिएगा, had better के बाद नॉट आएगा और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। जैसे ये सेंटेंस है, बेहतर होगा कि अब आप ये जॉब ना करें या आप ये जॉब ना करें, आपके लिए यही बेहतर है। तो आप कहोगे you had better not do this job, you had better not do this job. Had better के बाद नॉट आएगा नेगेटिव में, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म डू और फिर आगे जो भी आपका ऑब्जेक्ट हो। एक और सेंटेंस देखें, बेहतर होगा कि अब आप वहाँ ना जाएं या यही बेहतर है कि आप वहाँ ना जाएं। तो हम कहेंगे you had better not go there now, you had better not go there now. बेहतर होगा अब आप वहाँ ना जाएं। अब एक सेंटेंस आपके लिए है, इसे बनाइए, कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। बेहतर होगा आप इंग्लिश सीख लें, बेहतर होगा आप इंग्लिश सीख लें। इसे ट्रांसलेट कीजिए, कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। इस sentence structure को अपनी कॉन्वर्जेशन में यूज़ कीजिए। ये हम एडवाइस देने के लिए यूज़ करते हैं और had better के बाद कभी भी टू नहीं आता, डायरेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। इन सेंटेंसेस को यूज़ कीजिए अपनी कॉन्वर्जेशन में। Keep staying with us. Thanks for watching.